तो दोस्तों, मुकेश अंबानी के घर के बाहर एक्सप्लोजिव से भरी हुई गाड़ी रखने वाला व्यक्ति पकड़ा जाता है और ये बात शायद सुनते ही, उस व्यक्ति का नाम सुनते ही शायद अर्नब गोस्वामी के घर गुलाब के फूल खिले उठे हों। लेकिन ये वीडियो आपको सिर्फ इतना ही नहीं बताने वाला है। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि किस प्रकार से अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी और अन्य इसी प्रकार के लोग जो हैं वो इस पूरे माहौल के पीछे शामिल हैं, जो कि मुकेश अंबानी की हत्या की साजिश तक पहुँच चुका है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj ki taza khabar. तो दोस्तों, कल राहुल गांधी एक ट्वीट करते हैं, उसके अंदर एक आर्टिकल होता है, उसमें लिखा होता है कि किस प्रकार से गौतम अडानी ने जेफ बेजोस और एलन मस्क को भी इस साल पैसा कमाने में पीछे छोड़ दिया है। दूसरी तरफ राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में लिखा होता है कि आम आदमी का पैसा इस साल में कितना बड़ा है, ज़ीरो, लेकिन इस आदमी ने, गौतम अडानी ने 12 लाख करोड़ रुपए कमाए हैं और आप अपने सर्वाइवल के लिए भी मजबूर हैं। गौतम अडानी को क्यों घेरा गया? क्योंकि राहुल जी के अनुसार वो नरेंद्र मोदी जी के दोस्त हैं और इस वजह से नरेंद्र मोदी उनको फायदा पहुंचाते हैं और वो हम दो हमारे दो का नारा जो है वो ऑलरेडी संसद में दे चुके हैं राहुल गांधी जी। लेकिन सच्चाई पता है क्या? सच्चाई ये है कि 2011 में भी गौतम अडानी जो थे वो सबसे बड़े वेल्थ क्रिएटर बने थे और 2007 से लेकर 2011 तक थर्टीन्थ से सेवन्थ नंबर पर पहुंच गए थे गौतम अडानी। और इस पूरे दौरान जो थे वो यूपीए की सरकार थी, मनमोहन सिंह की। गजब की बात यह है कि 2004, 2004 से 2014, 2014 तक राहुल गांधी की खुद की जो संपत्ति है वो 1600% यानी कि 1600% से ज़्यादा से खुद बढ़ चुकी है। और दूसरी तरफ जिस अडानी को गाली दी जा रही है ना, वो राजस्थान के अंदर जो कि कांग्रेस शासित प्रदेश है उसमें 50,000 करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, हज़ारों लोगों को जॉब दे रहे हैं। मैं श्री श्री राहुल गांधी जी से अनुरोध करूंगा कि ये पाप की कमाई जो है वो अपने कांग्रेस द्वारा शासित प्रदेश में ना लगने दें। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि सावन के मौसम में ना जब बूंदें पड़ती हैं तो गोबर फूल जरूर जाता है, लेकिन उसका यूज़ फिर भी उसी काम के लिए होता है। तो यहाँ से पता चलता है कि सांड के सींग तो हैं, लेकिन वो सांड जो है उन्हीं सींगों से दूसरों को तो मारता है और अपने आप को उन्हीं सींगों से खुजली करता है। नहीं समझे मेरी बात? तो जी अडानी को गाली देना जो है वो तो पॉलिटिक्स है और अडानी के पैसे का प्रयोग करना मजबूरी है। और ये सब पहली बार नहीं है। 2014, 2014 के चुनाव में अरविंद केजरीवाल ने ये मुद्दा पहली बार सामने रखा था अंबानी अडानी का, और आज तक उनका यही मुद्दा चल रहा है। कभी राहुल गांधी जो हैं वो हम दो हमारे दो का नारा लगा रहे हैं जिसमें अंबानी और अडानी आ जाते हैं, कभी सूट बूट की सरकार का नारा लगा रहे हैं, कभी किसान आंदोलन के बीच में जियो का बॉयकॉट आ जाता है, कभी जियो के टावर फूके जाते हैं। मुकेश अंबानी जो हैं वो मोदी 2.0 के विलेन बने हुए हैं अडानी के साथ, और मोदी 1.0 जो था उसमें अनिल अंबानी और रफाल विलेन थे। जबकि सच यह है कि मनमोहन सिंह की यूपीए 2 ने अनिल अंबानी को एक लाख पाँच हजार करोड़ यानी कि वन लाख फाइव थाउजेंड करोड़ इतना पैसा बैंकों से लेकर अनिल अंबानी को दिया था। और जब मोदी 1.0 यानी कि 2019 में मोदी की पहली सरकार खत्म हुई है तो अनिल अंबानी के पास अड़तालीस हजार करोड़ 48,000 करोड़ बैंकों का पैसा रह गया, यानी कि बाकी जो पैसा था वो मोदी गवर्नमेंट के पाँच सालों में पहले में निकाल लिया गया अनिल अंबानी के पास से। लोगों का पैसा अनिल अंबानी के पास से निकाला जा रहा है, यहाँ उल्टी ही बात कही जा रही है, यानी कि सब फ्रॉड पेला जा रहा है। हाथी की पीठ पर बैठते हो तो सवारी होती है, लेकिन उसी हाथी के दांतों पर बैठ जाते हो तो आरम पार वाला खेल हो जाता है। बस यही खेल चल रहा है, हाथी के दांतों पर बैठा जा रहा है। पूरी दुनिया के अंदर एलन मस्क हो या फिर जेफ बेजोस हो, उन्होंने अपनी संपत्ति पिछले एक साल में बढ़ाई है, लेकिन भारत में यदि कोई चार पैसे ज्यादा कमा लेता है तो लाहौर की हीरा मंडी सज जाती है, पता नहीं क्यों। शायद इस देश के अंदर हमेशा से माहौल ऐसा बनाया गया है कि जो पैसा कमाता है वो तो एक पापी होता है। नारे लगते हैं रहे हैं इस देश के अंदर कि आधी रोटी खाएंगे इंदिरा को जिताएंगे। तो जिस समाज की सोच जो है वो आधी रोटी तक रखी गई है, उसकी सोच इतनी सीमित कर दी गई है, तो वहां पर तो अडानी या अंबानी जैसे लोग गाली ही खाएंगे। और इसका परिणाम देखिए क्या हो रहा है। आज से कुछ दिन पहले मुकेश अंबानी के घर के बाहर एक एक्सप्लोजिव से भरी हुई गाड़ी मिलती है। उसके बाद एक धमकी आती है कि बेटा ये तो बस शुरुआत है। इस घटना की जो जिम्मेदारी थी वो ली थी जैश उल हिंद नाम की एक संस्था ने, और इस संस्था का जो टेलीग्राम अकाउंट था वो बनाया गया था एक मोबाइल फोन से। और वो मोबाइल फोन पता है कहां मिलता है? tihar जेल के अंदर एक Indian Mujahidin का आतंकी बैठा होता है तहसीन अख्तर, वो इस अकाउंट को बनाता है। लेकिन गड़बड़ सिर्फ इतनी ही नहीं है। कल एनआईए ने यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने एक पुलिस ऑफिसर मुंबई पुलिस के Sachin Vaze नाम के उनको अरेस्ट किया है। क्यों? तो धाराएं उनके ऊपर जो लगी हैं वो आप खुद देख लीजिए। विस्फोटक सामग्री पर नेग्लिजेंस बरतने की, फॉर्जरी करने की और एक्सप्लोजन यानी बम विस्फोट करने की प्लानिंग करने की। एक टॉप ऑफिशियल ने बताया कि Sachin Vaze ने यह बात मान भी लिया है, यानी कि बेसिकली जो 25 फरवरी को स्कॉर्पियो कार मुकेश अंबानी के घर के बाहर एक्सप्लोजिव से भरी हुई मिली थी, उस कार को वहां रखने की प्लानिंग में Sachin Vaze शामिल थे, ऐसा मान लिया गया, बताया जा रहा है। लेकिन बात सिर्फ इतनी ही नहीं है, इसके अलावा उनके ऊपर Mansukh Hiran की हत्या जो है उसका भी इन्वेस्टिगेशन चालू कर दी गई है। अब ये Mansukh Hiran कौन है? तो जी जिस स्कॉर्पियो के अंदर एक्सप्लोजिव रखा गया था वो बाद में पता चलता है कि चोरी की थी। अब जैसे ही ये पता चलता है कि चोरी की थी तो फिर उसकी जांच शुरू होती है, तो पता चलता है कि ये स्कॉर्पियो जो थी वो Mansukh Hiran नाम के एक व्यक्ति की थी। अब जैसे ही ये बात पता चलती है तो Mansukh Hiran की हत्या हो जाती है। अब सवाल सिर्फ इतना आता है कि जब Sachin Vaze जो हैं वो खुद इस बॉम्ब रखने की प्लानिंग में शामिल हुए बताए जा रहे हैं, जैसा कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है, तो क्या Mansukh Hiran की जो हत्या हुई है उसके अंदर भी Sachin Vaze का हाथ हो सकता है? ये भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। सवाल सिर्फ इतना उठता है कि Sachin Vaze ने ये जो प्लानिंग बनाई थी ये Indian Mujahidin या फिर जैश उल हिंद के जो आतंकी हैं उनके साथ मिलकर बनाई थी, इसका जो जवाब है वो जांच एजेंसियां देंगी। लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि Sachin Vaze ने ऐसा क्यों किया, क्या इसके पीछे पॉलिटिक्स थी? तो जी Sachin Vaze जो हैं वो शिवसेना के अंदर रहे हैं 2007 से लेकर टिल रिसेंटली, और शिवसेना ने कुछ इस प्रकार की स्टेटमेंट देते हुए Sachin Vaze का बचाव किया है दो तीन दिन पहले ही। और शिवसेना की जो पूरी सरकार है वो कांग्रेस और एनसीपी की बैसाखियों पर चल रही है, यह बात आप लोग जानते ही होंगे। और कांग्रेस की पूरी राजनीति जो है वो आज की डेट में अंबानी अडानी को गाली देते हुए जा रही है, ये भी आप जानते होंगे। तो ऐसे में अंबानी के घर के बाहर से विस्फोटक मिले या फिर अडानी की कमाई को नापा जाए, जो एम है वो सिर्फ जनता को भड़काने का है। भारत में कोई दूसरा अंबानी पैदा नहीं होना चाहिए, इसके लिए अरेंजमेंट किए जा रहे हैं शायद, और उसके लिए लोगों को डराना जरूरी है और डर के लिए विस्फोटक रखना ज़रूरी है। भारत के लोग आधी रोटी खाएंगे के नारे से आगे नहीं बढ़ने चाहिए, शायद मंशा यही होगी, क्योंकि भूखे आदमी को भड़काना बहुत आसान होता है। मीनवाइल इस पूरी प्रक्रिया के अंदर शायद एक व्यक्ति है जो खुश हों, जो कि Sachin Vaze की गिरफ्तारी से खुश हो सकते हैं, जिनका नाम है अर्नब गोस्वामी। क्योंकि अर्नब गोस्वामी वही व्यक्ति हैं जिनको गिरफ्तार करने जो टीम आई थी उनको लीड कर रहे थे Sachin Vaze. पूरी जो प्रक्रिया हुई थी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। और इस पूरी पॉलिटिक्स के बीच में फंसे हुए हैं आप और हम, लेकिन कब तक फंसे रहेंगे ये तो मैं नहीं जानता, क्योंकि मेरे भोलेपन को तो आप जानते ही हैं। लेकिन आप लोग शायद जानते होंगे, तो आप हमें बताइए इस बारे में कि ये पॉलिटिक्स भाई क्या चल रही है। इसके अलावा हमें सपोर्ट कर सकते हैं आप Patreon dot com और ज्वाइन बटन के थ्रू, जिनके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर हैं। साथ ही साथ हमें सपोर्ट कर सकते हैं सोशल मीडिया के अन्य प्लेटफॉर्म्स पर, उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर हैं। आप देख रहे हैं aaj ki taza khabar. जय हिंद, जय भारत।
अब भी जिसका खून न खौला, खून नहीं वो पानी है। जो देश के काम न आए, वो बेकार जवानी है।